नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mahendra Dogney, Motivational Speaker और Life coach, और आज की इस क्लास में हम जानने वाले हैं कि कम पैसे के अंदर आप OPTION TRADING कैसे कर सकते हैं। बहुत सारे भाई बहन ऐसे हैं जो OPTION TRADING सीखने के लिए उत्सुक रहते हैं कि हमें OPTION TRADING जानना है, कैसे करते हैं, लेकिन उनके पास पैसा भी नहीं है, कैपिटल भी नहीं है और वो OPTION TRADING को सीखना चाहते हैं। तो आज के टॉपिक में हम यही जानने वाले हैं कि आप कम पैसे में OPTION TRADING या TRADING को कैसे कर सकते हैं और कैसे सीख सकते हैं। ये 91 क्लास है, एक क्लास से शुरू किया था हमने और लगभग 8-9 महीने हो चुके हैं। मैंने आप लोगों के लिए एक क्लास से लेकर 91 क्लास तक पूरी की पूरी एक जर्नी बनाई है। जो भाई बहन पहली बार इस video को देख रहे हैं, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारी यूट्यूब की प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहां पर जाकर देखिएगा कि कैसे हम लोगों ने मेहनत की है। आप stock market को वहां से फ्री में सीख सकते हैं, एक से लेकर 91 क्लास तक देख सकते हैं। और यदि अभी तक आपने डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वो भी खुलवा सकते हैं। और अब हम बढ़ते हैं आगे की ओर कि कम पैसे में OPTION TRADING को कैसे कर सकते हैं। मॉक ट्रेडर कम्युनिटी है, पांच चीजें आपको हमेशा लाइफ में भी याद रखना है, stock market में भी याद रखना है कि हमेशा कंसिस्टेंसी के साथ काम करना है, हमेशा डिसिप्लिन बने रहना चाहिए, पेशेंसफुल रहना चाहिए, आपको लालच नहीं होना चाहिए और कभी भी आपकी जो अलग-अलग भावनाएं होती है जो आपको बुरे, अ, इंसान बनने पर मजबूर करती है, उसको सामने नहीं आने देना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं कि कम पैसे में क्यों करना चाहिए, यहीं से शुरुआत करते हैं। देखिए, मेरा एक सिंपल सा रूल था, क्योंकि मैं एमएलएम और, अ, जो stock market है उसको बड़ा नेगेटिविटी के तौर पर देखता था। एमएलएम को अभी भी तो देखता हूं मैं, नेगेटिविटी के तौर पर ही देखता हूं। stock market ने काफी सारी चीजों के लिए मेरे व्यू को बदला है कि आप अपनी कैपिटल को चार जगह पर ही निवेश कर सकते हैं, खुद पर, प्रॉपर्टी में, गोल्ड में और stock market में। तो stock market वाला पार्ट मेरा छूट रहा था क्योंकि वहां पर मैं निवेश नहीं कर रहा था, मेरा एक बड़ा अमाउंट जो है वो प्रॉपर्टी के अंदर ही निवेश था। लेकिन जैसे ही मुझे पता चला कि stock market में भी निवेश किया जा सकता है और अच्छे रिटर्न मिलते हैं, तो यहां पर मैं TRADING के नाम से नेगेटिविटी में था, क्योंकि स्टॉक को लेकर मुझे पता था कि चलो ठीक है ये तो ग्रोथ देते ही हैं, लेकिन OPTION TRADING जो है बहुत ही डेंजर चीज है। अब वहां से मेरा व्यू कैसे चेंज हुआ वो मैं आपको समझाता हूं कि सबसे पहले मैंने अपने आप से प्रॉमिस किया कि जब मैं इसको सीख रहा था तब मैंने अपने आप को प्रॉमिस किया कि मैं कम पैसों के साथ ही मार्केट में आऊंगा और यदि मेरे पैसे चले गए तो मैं ज्यादा पैसे नहीं लगाऊंगा, छोटे-छोटे टुकड़ों में ही उसमें निवेश करूंगा या उसमें सीखूंगा। सीधी सी बात है, मेरा जो मेन मकसद था वो था लर्निंग, क्योंकि देखिए पैसे जो है मेरे पास मल्टीपल सोर्स ऑफ रेवेन्यू है, तो उसकी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं यूट्यूब से, फेसबुक से, इंस्टाग्राम से, एड से, बहुत सारी चीजों से मल्टीपल सोर्स ऑफ रेवेन्यू रहता था, तो मुझे उसका टेंशन नहीं था। मेरा जो मेन मकसद था कि ये stock market बला क्या है, इसको सीखना है मुझे, तो मैं सीखने के तौर पर आया था। आप लोगों का क्या प्रॉब्लम है कि आप लोगों का जो बेसिक अर्निंग है, जैसे कोई जॉब है, धंधा है, बिजनेस है, कहीं से भी, वो नहीं हो रहा है। आपका जो मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू है वही आप रखना चाहते हैं stock market, उससे दिक्कत हो सकती है या होती है। तो आपको क्या करना चाहिए कि कम पैसों से ही शुरुआत करना चाहिए हमेशा। अब उसके फायदे क्या है पहले वो गिनवा देता हूं, फिर कम पैसों से मैंने कैसे उसकी शुरुआत की थी वो मैं आपको समझाता हूं, और उसके बाद आपको समझ में आएगा कि OPTION TRADING कैसे कम पैसों से भी की जा सकती है या सीखी जा सकती है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कम पैसों से क्यों शुरुआत करना है उसके फायदे गिनवा रहा हूं कि पहले तो आपको सीख कर करना चाहिए। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि सीधा सीधा कई लोग क्या करते हैं, OPTION TRADING के अंदर घुस जाते हैं, उसको उसके बाद उनको बहुत सारा नुकसान होता है। तो उस नुकसान से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले कम पैसों से शुरुआत करना चाहिए। वो कितने होंगे कम पैसे मैं भी आपको बताने वाला हूं, लेकिन आप यदि कम पैसे से सीखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें गलतियां क्या, आपको गलतियां करने का मौका मिलेगा। कई लोग क्या करते हैं, रिवेंज में आ जाते हैं, ग्रीड में आ जाते हैं, उसके बाद बहुत सारे पैसे लगा देते हैं और वो पूरे के पूरे डूब जाते हैं। तो कम पैसे क्यों लगाना है, क्योंकि पहले सीखना है आपको। दूसरा, लर्निंग में कम पैसे खोएं, इसलिए भी आपको कम पैसे लगाना है, क्योंकि stock market ऐसी चीज है और उसमें भी स्पेशली OPTION TRADING एक ऐसी चीज है जहां पर आपका पैसा पूरा जीरो हो जाता है। जैसे आपने कोई स्टॉक लिया, वहां पर तो चलो संभावना है कि आपका पैसा घटेगा बढ़ेगा, ये सब चीजों की संभावना है। मान लो अच्छा स्टॉक ले लिया, ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, सारी चीजों की संभावना है। लेकिन लेकिन याद रखिएगा कि यहां पर OPTION TRADING एक ऐसी चीज होती है जहां पर आपका पैसा पूरा का पूरा जीरो हो सकता है। दस हजार है वो जीरो हो जाएगा, पचास हजार है जीरो हो जाएगा, दस लाख, एक करोड़, दो करोड़, दस करोड़ है वो पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा। तो दूसरी चीज जो आपको याद रखना है क्या कि कम पैसे में क्यों करना है, ताकि लर्निंग में आप कम पैसे खोए। भैया पैसे खोना तो तय है, एक बात तो याद रख लीजिए, जो भी व्यक्ति नया आएगा एक बार दो बार अपनी कैपिटल तो उसकी जाएगी। बहुत किस्मत वाले होंगे जिनकी कोई कैपिटल नहीं गई होगी और उसके बाद उन्होंने कमाना सीख लिया होगा, लेकिन बहुत ज्यादा लोगों का रेशो इसमें है कि उन्होंने अपनी कैपिटल एक बार दो बार तीन बार चार बार पूरी की पूरी बर्बाद की होगी, उसके बाद उनको समझ में आया होगा। तो उसके बाद भी कई सारे लोग तो stock market से भाग गए होंगे और कुछ लोग बचे होंगे जिन्होंने सीखा होगा। तो लर्निंग में कम पैसे खोए, क्योंकि खोना तो है ही, तो भैया कम लगा के प्रैक्टिस कर लो, सीख लो, जान लो मार्केट के बारे में, उसके बाद आगे बढ़ लो, ठीक है। मेन कैपिटल इससे सेफ रहता है। अब मान लीजिए कि आप चाह रहे हैं कि यार मैं एक लाख रुपए लगाऊं, है ना, stock market के अंदर या फिर OPTION TRADING के अंदर, तो आप क्या करो, पांच दस हजार लेकर आओ, ताकि आपके पास दस बार गलतियां करने के चांसेस है। और ये बिल्कुल सिंपल है ना, आप भैया दस लॉट से कर रहे हो, बीस लॉट से कर रहे हो, तो आप एक लॉट से शुरू कर दो, सिंपल सी चीज है। तो आपका मेन कैपिटल सेव रहेगा और सबसे मेन चीज, गलती करने के लिए फिर से मौका मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपके पास एक लाख, पांच लाख, दस लाख जो भी है, आप लगाना चाहते हो, इन्वेस्ट करना चाहते हो, या फिर आप OPTION TRADING सीखना चाहते हो, तो OPTION TRADING में तो पैसा जीरो हो जाता है, ये बात आपको बहुत अच्छे से मैं समझा रहा हूं। तो आपको यदि गलती करना है, आपको खतरों का खिलाड़ी बनना है और रिस्क लेना है, तो आपके पास गलती करने के लिए फिर से पैसा तो होना चाहिए ना। तो यदि आप कम पैसों से शुरुआत करते हैं तो ये फायदा होता है कि गलती करने का फिर से एक मौका मिलेगा। तो ये चार चीजें हैं, ये बात याद रखिएगा। अब मैं आपको बताता हूं, ये मैंने ये बताया कि कम पैसे से क्यों करना चाहिए, उसके फायदे क्या है। अब मैं शुरू करता हूं कि कैसे मैंने किया था या मैं क्या आप लोगों को समझा सकता हूं। देखिए, शुरू कैसे करते हैं? देखो, OPTION TRADING का जो बेसिक है मैंने आपको बहुत सारी चीजों के लिए बताया है। मई वाला हमारा गुरुकुल शुरू हो चुका है, अब मई के बाद जून के बाद जुलाई में आएगा अगला गुरुकुल, जिसको भी ज्वाइन करना रहेगा वो जुलाई में हम लोग आप लोगों को ज्वाइन करवाएंगे, ठीक है। अब OPTION TRADING का जो बेसिक है वो तो सबको पता होगा कि इंडेक्स के अंदर OPTION TRADING होती है, स्टॉक्स के अंदर होती है, कमोडिटी के अंदर होती है, करेंसी के अंदर भी होती थी, लेकिन अभी, अ, सेबी का कुछ चल रहा है तो करेंसी के अंदर नहीं कर रहे हैं। तो अब इंडेक्स में भी बहुत सारे इंडेक्स होते हैं, है ना, अभी मैं बताऊंगा। स्टॉक में भी बहुत सारे स्टॉक हैं, कमोडिटी में भी बहुत सारी कमोडिटी है। तो OPTION TRADING में क्या है, आपके पास ऑप्शंस बहुत सारे हैं कि आप OPTION TRADING कहां कहां कर सकते हैं, है ना। तो इंडेक्स में भी चार पांच छह इंडेक्स हैं जहां पर आप OPTION TRADING कर सकते हैं, है ना। स्टॉक में भी कर सकते हैं, बहुत सारे स्टॉक ऐसे हैं, अ, जहां पर OPTION TRADING होती है। कमोडिटी में भी, अ, नेचुरल गैस हो गया, क्रूड ऑयल हो गया, बहुत सारी चीजें हैं। अब दिक्कत क्या हो जाती है व्यक्ति के साथ कि वो चूज करना तो पहले भूल जाता है कि मुझे OPTION TRADING कहां करनी है। और सबसे बड़ी दिक्कत यहीं से शुरुआत हो जाती है। कैसे कि कभी वो कर लेता है इंडेक्स के अंदर OPTION TRADING, कभी वो कर लेता है स्टॉक के अंदर, कभी वो कर लेता है कमोडिटी के अंदर। और फिर एक चाल का जो पैटर्न होता है, हर चीज के चलने का एक पैटर्न है। जैसे इंडेक्स अपनी चाल चलता है, स्टॉक अपनी चाल चलता है, कमोडिटी अपनी चाल चलती है, तो वो चाल नहीं समझ पाता है। अब देखिए क्या होता है ना, यदि किसी व्यक्ति को आपको समझना है तो उस पर आपको बहुत घंटे लगाना पड़ता है, गौर करना पड़ता है, बहुत दिन देना पड़ता है। जैसे मान लीजिए कि किसी व्यक्ति के नई नई संबंध बनाए, किसी से गर्लफ्रेंड बनी है, बॉयफ्रेंड बना है, तो शुरू शुरू में प्रेम कैसे होता है, वो प्रेम होता है बिना उसके नेचुरल बिहेवियर देखे, है ना। वो कुछ ऊटपटांग सी हरकतें करता है उसके लिए, जैसे गुलाब ले आया, चॉकलेट ले आया, केक ले आया, गिफ्ट दे दिए, ये सारी हरकतें देखती है कोई लड़की और किसी लड़के को पसंद कर लेती है। अब पसंद क्यों आया था? क्योंकि उसने उसे गुलाब के फूल दिए थे, चॉकलेट दी थी, गिफ्ट दिए थे, इसलिए पसंद आया था। क्या वो उसका नेचुरल बिहेवियर है? क्या वो हर दिन ऐसे गिफ्ट देगा? क्या हर महीने हर साल ऐसे गिफ्ट देगा? नहीं, ये तो सिर्फ उसको पटाने के लिए था कि वो भाई उसके, उसके झांसे में आ जाए या फिर <laughs> उससे एक संबंध बना ले, उससे प्रेम कर बैठे। इसके लिए उस लड़के ने उस लड़की के लिए ऐसा किया था। भैया ठीक है, रिश्ता जम गया। अब रिश्ता जम गया तो क्या अब वो हर रोज उसको गुलाब के फूल देगा, हर रोज चॉकलेट या गिफ्ट लाके देगा? नहीं, क्योंकि उसका ये नेचुरल बिहेवियर नहीं है। तो ऐसे ही आपको पता होना चाहिए कि इंडेक्स, स्टॉक, कमोडिटी जो है ना, उसके भी अपने अलग-अलग बिहेवियर है। जब तक आप उसके बिहेवियर को समझेंगे नहीं, आप उससे यदि रिश्ता बनाने जाएंगे तो शुरू-शुरू में तो बड़ा अच्छा लगेगा, उसके बाद जो आपको पटकनी देगा तब आपको समझ में आएगा। जैसे रिश्तों में यही होता है कि शुरू-शुरू में ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीजें देख के किसी लड़की ने किसी लड़के को पसंद कर लिया, उसके बाद जब वो अपनी असली अवस्था में आया कि ये तो फकीर चंद है, ये तो उधारी ले लेके मुझे गिफ्ट दे रहा था, अब ये जीवन तो मेरे को ऐसे पूरा जीवन तो रख नहीं सकता है। तब लड़की को समझ में आता है अरे मैं कहां फंस गई, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। तो रिश्ता बनाने से पहले सलाह, ये तो stock market है, रिश्ता बनाने से पहले सलाह कि पहले आप उसकी चाल चलन को समझ लीजिए, उसका बैकग्राउंड समझ लीजिए कि वो जो गिफ्ट है, वो जो आपको रिझाने की कोशिश कर रहा है, पटाने की कोशिश कर रहा है, तो वो एक सही व्यक्ति है या फिर गलत व्यक्ति है, इस बात को समझ लीजिएगा। चलिए तो यहां पर आते हैं कि इंडेक्स, स्टॉक, कमोडिटी बहुत सारी जगह पर होती है, पर आपको कहां करना है तो चलिए इस पर हम बात करते हैं, या आप कहां से शुरुआत कर सकते हैं। फिर से कह रहा हूं, OPTION TRADING बहुत डेंजरस होती है, इसको दूर ही रहे तो अच्छी बात है, लेकिन कई लोगों को फिर भी रिस्क लेना है, थोड़ा सीखना है, समझना है, तो बिल्कुल इसको बहुत ही आसानी से कैसे समझ सकते हैं। ठीक है, ये सजेशन नहीं है, ये मैं कैसे करता था या मैंने कैसे शुरू किया वो बता रहा हूं। तो मैंने क्या किया, मैंने देखा कि यार इंडेक्स के अंदर भी हो रही है OPTION TRADING, स्टॉक में भी हो रही है, कमोडिटी में भी हो रही है, करेंसी में भी हो रही है। तो मैंने सबसे पहले करेंसी से शुरुआत की थी एक्चुअल में, और उसके बाद मैंने क्या किया वो बताता हूं। तो उसके बाद मैंने क्या किया, मैंने देखा कि यार इंडेक्स में बड़े लोग करते हैं, इंडेक्स में बड़े लोग करते हैं स्टॉक ट्रेड, OPTION TRADING, और इंडेक्स में भी सबसे ज्यादा करते हैं बैंक निफ्टी के अंदर। अब मैं जब बैंक निफ्टी को करने के लिए गया या मैंने देखने के लिए गया तो मैंने देखा कि यार ये तो बहुत ज्यादा वॉलेटाइल है, बहुत जल्दी जल्दी नीचे आता है, बहुत जल्दी जल्दी ऊपर आता है, पता नहीं क्या क्या होता रहता है इसके अंदर। तो मैंने बोला भैया इससे तो बच के रहना पड़ेगा क्योंकि ये ही अपने पैसे सारे लेकर जाएगा। मैंने देखा कि निफ्टी 50 नाम का एक इंडेक्स है जो कि चलता तो ये तेज है लेकिन इतना ज्यादा वॉलेटाइल नहीं है, मतलब उसकी चाल जो है थोड़ी समझ में आने लायक है कि यार आप थोड़ा समझ सकते हैं, उसके बाद वो धोखा तो देगा लेकिन वो थोड़ी चाल समझाएगा आपको कि मे-, मेरी चाल क्या है। तो मुझे जो है निफ्टी 50 इंडेक्स पसंद आया। उसके बाद मैंने क्या किया, निफ्टी 50 इंडेक्स को अपने लिए रख लिया कि मैं बाकी कुछ नहीं करूंगा, चाहे वो फिन निफ्टी हो, बैंक एक्स हो, सेंसेक्स हो, कुछ भी हो, है ना, बैंक निफ्टी हो, कुछ भी हो, मैं कुछ भी नहीं देखूंगा, मैं कुछ भी हाथ नहीं लगाऊंगा। ठीक है, मैंने ये प्रण ले लिया, मैंने ये तय कर लिया। तो ये आप भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, आपको कुछ भी चूज करना है वो कर सकते हैं। मैंने निफ्टी 50 किया था इसलिए उसके ऊपर मैं आपको पूरा बैकग्राउंड बना के दे रहा हूं। तो मैंने क्या किया, निफ्टी 50 सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद क्या किया मैंने ये बताता हूं। अब देखिए पूरा निफ्टी 50 की स्टडी की फिर मैंने कि यार ये निफ्टी 50 में क्या होगा, कितना पैसा जाएगा, मैक्सिमम कितना जाएगा, मिनिमम कितना जाएगा, ऐसा होगा तो क्या होगा, वैसा होगा तो क्या होगा, तो समझिएगा। ठीक है, निफ्टी 50 क्वांटिटी जो होता है वो एक लॉट होता है, है ना, 50 क्वांटिटी का। निफ्टी 50 का जो एक लॉट होता है वो 50 क्वांटिटी का होता है। ये पहले मैंने समझा, ये आपको भी समझना होगा। यदि आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो समझ लो कि निफ्टी 50 का एक लॉट खरीदना पड़ता है जो कंपलसरी है, कंपलसरी है, और उसके अंदर कितनी क्वांटिटी होती है, 50, मतलब सारी चीजें 50 के हिसाब से होती है। अब 100 से 200 रुपए प्राइस होता है, ठीक है, मतलब मान लीजिए कि आप या तो ओटीएम की बात करेंगे तो वो तो किसी भी प्राइस में ले सकते हैं, लेकिन आईटीएम और एटीएम की बात करेंगे तो उसका प्राइस सौ रुपए से लेकर दो सौ रुपए के बीच में लगभग अच्छे प्राइस में आपको यहां पर चीजें मिल जाती है। ठीक है, यदि शुक्रवार है तो थोड़ी सी ऊपर हो सकती है, लेकिन फिर भी in the money at the money आपको सौ से दो सौ रुपए में मिल जाएगा। अब इस बात को समझिएगा, जिसको समझ में नहीं आ रहा इत्मीनान से इस video को थोड़ा आगे पीछे करके देखिएगा। ठीक है, अब मान लेते हैं एक एवरेज प्राइस कि सौ से दो सौ रुपए का एवरेज प्राइस क्या हो गया, डेढ़ सौ रुपए, है ना। और हम तीनों में भी करके देख लेते हैं कि यदि डेढ़ सौ का भी एक लॉट हुआ, एक लॉट की बात कर रहा हूं, एक लॉट पे प्रैक्टिस करना है। अब डेढ़ सौ का भी एक लॉट हुआ और यदि पचास की क्वांटिटी है तो आपके लगने वाले हैं साढ़े सात हजार रुपए। समझना कितने लगने वाले हैं, साढ़े सात हजार रुपए में आप एक लॉट से ट्रेड कर पाएंगे। ठीक है, अभी आगे पूरी बात समझना, video को अंत तक देखना, बीच में देख के भाग जाओगे फिर पता नहीं क्या क्या कहते रहोगे। तो साढ़े सात हजार रुपए लग सकते हैं। यदि सौ रुपए का हुआ तो पचास का एक लॉट होता है, तो भैया आपके पांच हजार रुपए में आपका ये OPTION TRADING हो जाएगा शुरू, मतलब किसका, निफ्टी फिफ्टी का। अब मान लेते हैं मैक्सिमम यदि दो सौ रुपए का भी हुआ, पचास का एक लॉट है वो तो है ही, तो दस हजार रुपए लगे। इसका मतलब क्या हो गया कि यदि आपको कम से कम में भी करना है तो चार पांच हजार रुपए में हो जाएगा। यदि मैक्सिमम भी पैसा लगता है, प्राइस जो है ऑप्शन की प्रीमियम बढ़ के भी आती है, दो सौ रुपए भी हो जाती है, तब भी आपका दस हजार रुपए में यहां पर काम हो जाएगा। अब मेरी सभी लोगों से विनती है कि जो भी लोग सीखना चाहते हैं ना, वो ऐसे ही तरीके से प्लान करें। पचास हजार, एक लाख, दो लाख, दस लाख लाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। OPTION TRADING एक खतरनाक चीज है जहां पर आपका पैसा जीरो हो सकता है। तो किसी को बहुत ज्यादा चुल है या बहुत ज्यादा करने का मन करता है तो आप इसी प्रकार से प्लान कीजिएगा ताकि आपका पैसा कम जाएगा और स्ट्रेटेजी रहेगी आपके पास, प्लानिंग रहेगी कि भैया ये चला गया तो क्या होगा। अब देखना, समझना मेरी बात कि मतलब पांच हजार से दस हजार के बीच में आप एक लॉट से सीख सकते हैं निफ्टी फिफ्टी में। फिर से समझ लीजिए, निफ्टी फिफ्टी के अंदर आप पांच हजार से लेकर दस हजार के बीच में एक अमाउंट यदि खड़ा करते हैं तो उससे क्या सीख सकते हैं आप, OPTION TRADING को सीख सकते हैं। मैं फिर से सलाह दे रहा हूं, ये तो मैं सलाह दे ही रहा हूं कि ज्यादा पैसे कभी भी OPTION TRADING में नहीं लाना चाहिए। पचास हजार, एक लाख, दो लाख, दस लाख बिल्कुल मत लाओ। यदि आप बिगिनर हो, नए हो, आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, दस हजार रुपए, पांच हजार से दस हजार सीखने का मन कर रहा है तो ठीक है, नहीं कर रहा आप मत करो भैया, OPTION TRADING करना नहीं है तो मत करो, बिल्कुल मत करो, खतरनाक चीज है क्योंकि पैसा यहाँ पे जीरो हो जाता है, अंडा हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे साढ़े सात हजार, पांच हजार से लेकर दस हजार, इन तीनों के बीच में आपको निफ्टी फिफ्टी का एक लॉट मिल जाएगा। अब क्या किया मैंने, ये समझ लिया पहले, मैंने मैं इत्मीनान से बैठा, पहले मैंने यही समझा कि आएगा जाएगा तो कितना जाएगा, पहले ये समझना है। तो मेरा यदि पांच हजार लगाया पूरा जा सकता है, साढ़े सात पूरा जा सकता है, दस हजार पूरा जा सकता है, तो मैक्सिमम मेरा कितना जा सकता है, यदि जीरो भी हो गया तो मेरा मैक्सिमम दस हजार रुपए जा सकता है। लेकिन अब इसको रोकू कैसे कि पूरा का पूरा दस हजार ना चला जाए, तो फिर मैंने प्लान बनाया। क्या बनाया, पहला प्लान समझ गए पहले फिर से एक बार रिवाइज करवा देता हूं। पहले मैंने देखा कि कहां कहां पर TRADING हो सकती है, उसमें से मैंने एक जगह सेलेक्ट की, मैं हर जगह नहीं भागा। मैंने क्या किया, निफ्टी 50 को सेलेक्ट किया। निफ्टी 50 को सेलेक्ट करने के बाद मैंने क्या किया कि निफ्टी 50 की पूरी जानकारी निकाली कि 50 क्वांटिटी का एक लॉट होता है, है ना, 100 से 200 रुपए के बीच में मिल जाएगा, और ये 150 रुपए मिनिमम मान के मैंने रुपए निकाली कि मैक्सिमम 10,000 रुपए जा सकते हैं। अच्छा, जिस टाइम मैं ये video बना रहा हूं उसी महीने में निफ्टी 50 का जो लॉट है वो 50 से घटकर 25 का होने वाला है, तो ये भी जानकारी दे दूं, ठीक है। अभी इसका लॉट साइज और कम हो जाएगा, तो आप इसको और कम में भी कर सकते हैं, मतलब तीन ढाई तीन हजार में भी आप एक लॉट से प्रैक्टिस कर सकते हैं, तो ये बढ़िया मजेदार बात रहेगी। लेकिन जब मैं ये video शूट कर रहा हूं तब तक तो एक लॉट 50 क्वांटिटी का ही है, इसके बाद 25 होने वाला है, ये सेबी ने निर्देश दे दिए हैं। चलिए, तो अब समझिएगा इसके बाद मैंने क्या किया। अब मैंने सोचा कि यार 10,000 रुपए तो पूरा जा सकता है, जीरो हो सकता है, लेकिन इसको जीरो होने से कैसे बचाएं? तो इसका सबसे मजेदार तरीका होता है कि बिना स्टॉप लॉस के कभी भी आप OPTION TRADING नहीं करते हैं या नहीं करना चाहिए। और दो तरीके होते हैं इसमें भी। कई लोग कहते हैं कि स्टॉप लॉस मन में रखो और ट्रेड ले लो। नहीं, मैं ऐसा सजेशन बिल्कुल नहीं देता या मैं ऐसा बात बिल्कुल नहीं करता। यदि आप बिगिनर हैं, एडवांस भी है, तो भी आपको क्या करना चाहिए, सिस्टम के अंदर स्टॉप लॉस लगाकर ही TRADING करना चाहिए। आपको सिस्टम के अंदर स्टॉप लॉस फिक्स लगाना चाहिए, क्योंकि जो भी ब्रोकरेज हाउस होते हैं, चाहे जीरोधा हो, चाहे आप Fyers यूज करते हो, एंजल वन यूज करते हो, कुछ भी यूज करते हो, वहां पर सिस्टम में स्टॉप लॉस लगाने का फंडा होता है, सबको पता है। तो वहां पर आप जैसे ही ट्रेड लेते हैं अपना स्टॉप लॉस पहले से फिक्स रखना होता है। मैंने कैसे प्रैक्टिस किया मैं उसके बारे में आपको बताता हूं। मैंने सोचा और मैंने निफ्टी 50 के बिहेवियर को देखा। मैंने देखा कि यार यहां पर 10 से 15 रुपए का स्टॉप लॉस बहुत बढ़िया स्टॉप लॉस है, उससे ज्यादा देने की जरूरत नहीं है यदि आप एक ऑप्शन बायर हैं तो, क्योंकि बायर के लिए मोमेंटम काम करता है और मोमेंट में यदि आप 10 रुपए का स्टॉप लॉस रख के रिस्क लेते हैं तो बहुत बढ़िया बात होगी। तो मैंने क्या किया, मैंने फिर एक प्लान बनाया कि 10 रुपए का स्टॉप लॉस रखूंगा, जो भी ट्रेड लूंगा वो दिन में सिर्फ एक ही ट्रेड होगा, एक ही लॉट होगा और 10 रुपए का स्टॉप लॉस होगा। और यदि टारगेट लेना है तो मुझे सिर्फ वन इज टू टू, मतलब 20 रुपए का, क्योंकि सीखने की शुरुआत है, मुझे पैसे कमाने की कोई जल्दीबाजी नहीं थी, ना ही मुझे इससे ऐसा है कि भैया मेरा घर नहीं चलेगा, ठीक है, मेरा घर तो कहीं से चल रहा था, तो मुझे सिर्फ इसको सीखना था, सीखने के भाव से देखा मैंने इसको। तो 10 रुपए का स्टॉप लॉस और 20 रुपए का टारगेट। तो मैंने देखा कि ये तो पॉइंट में रुपए में कैसे दिखेगा, चलो मैंने देख लिया कि 10 रुपए का स्टॉप लॉस 50 क्वांटिटी है, मतलब यदि मैंने एक दिन TRADING किया और एक ही ट्रेड लिया मेरे सेटअप पे, क्योंकि सेटअप तो बनाना पड़ेगा, आप बिना सेटअप के तो ट्रेड लेंगे नहीं, वो तो मैं कई video से सिखा रहा हूं। तो यदि आपने एक लॉट लिया, एक लॉट लिया जिसमें 50 क्वांटिटी होती है, 10 रुपए का स्टॉप लॉस रखा, तो आपका एक दिन में मैक्सिमम 500 रुपए जा सकता है। अब समझना, मजेदार बात समझना, मैंने क्या बताया आपको कि 10,000 रुपए टोटल, मैंने कहा कि इतना रुपए लग सकता है। अब कभी एक लॉट 5,000 का आ जाता है, कभी 6,500, 7,000, 8,000, 9,000, है ना। 200 का बहुत कम होता है, 130 से लेके 150, 170 तक का प्राइस रहता है, तो सात साढ़े सात हजार में आ जाता है, ऊपर पैसा बचा रहता है। अब समझना मेरी बात को कि यदि मेरा एक दिन में गया तो मैंने ये तय कर लिया कि दस हजार एक साथ तो नहीं जाने दूंगा, मैं स्टॉप लॉस लगाऊंगा। तो मैक्सिमम कितना जा सकता है, तो मैंने कहा दस रुपए का जहां स्टॉप लॉस बनेगा ऐसा ही ट्रेडिंग सेटअप मैं बनाऊंगा। ठीक है, मैंने ऐसा ट्रेडिंग सेटअप बनाया। अब दस रुपए गया तो मेरा पांच सौ रुपए गया, और यदि आएगा तो मैं बीस रुपए लूंगा, मतलब एक हजार रुपए मेरा टारगेट रहेगा। अब शुरू शुरू में क्या होता था कि पांच सौ रुपए तो हम दे देते थे, लेकिन हजार रुपए नहीं ले पाते थे। कभी दो सौ ले लिया, कभी पांच सौ ले लिया, कभी सात सौ ले लिया। क्योंकि क्या होता है, शुरू शुरू में आपकी साइकोलॉजी बिल्कुल गड़बड़ रहती है, मतलब वो सीखने का एक प्रोसेस रहता है और वो एंजॉय करना होता है आपको कि आप जब देने की बारी आई तो आपने पांच सौ पूरे दे दिए, लेकिन जब लेने की बारी आई तो कभी आप ढाई सौ में भाग गए, कभी तीन सौ में भाग गए। आपको लगता है अरे यार ये ऐसा नहीं हो नीचे आ जाए, तो आप तीन सौ, चार सौ, पांच सौ, छह सौ जो मिल रहा है वो लेके भाग जाते हैं। लेकिन डिसिप्लिन जब मेंटेन करना होता है तो आपको क्या करना होता है कि पांच सौ दूंगा और हजार लूंगा, पांच सौ मिलेंगे तो ही हटूंगा और हजार मिलेंगे तो ही हटूंगा। तो ये स्टॉप लॉस हो गया, ये टारगेट हो गया, ये मैंने फिक्स कर लिया। अब आगे की प्रोसीजर और ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको समझिएगा, उसको सुनिएगा, ठीक है। तो मैक्सिमम एक दिन में कितना जा सकता है, पांच सौ, और मैक्सिमम एक दिन में कितना आएगा, हजार आएगा, तो मैं निकल जाऊंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब मैंने क्या तय किया, ध्यान से देखिएगा कि कितने ट्रेड लेना है। तो हर दिन सिर्फ एक ट्रेड लेना है, यह आप लोगों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। फिर मैंने तय किया कि हर दिन सिर्फ एक ट्रेड लूंगा, तभी यह सिस्टम फॉलो होगा। और बीस दिन ट्रेड होते हैं, यदि पूरा महीना कोई छुट्टी नहीं रही तो उन्नीस से बीस ट्रेडिंग सेशन डे रहते हैं, है ना, बाकी दस दिन छुट्टी हो गई मान लीजिए आपकी। तो यहां पर बीस दिन में आपने सारे दिन मान लीजिए ट्रेड किया तो क्या हो सकता है, फिर मैंने वो लिखा जो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी। अब देखिए सबसे मजेदार बात जो मैंने यहां पर लिखी कि हर दिन यदि मेरा गलत हो गया तो क्या हो सकता है, मैक्सिमम क्या हो सकता है, मैंने वो लिखा, ठीक है। अब मान लीजिए कि मैंने बीस दिन TRADING की और हर दिन पचास नहीं, यहां पे पांच सौ आएगा, तो ये पांच सौ रुपए हर दिन मान लीजिए मैंने खर्च कर दिया। कितना रुपए, पांच सौ रुपए हर दिन मैंने खर्च कर दिया, मतलब मेरे सारे के सारे बीसों ट्रेड गलत चले गए, तो पांच सौ गुणित बीस मतलब मेरा पूरा का पूरा जो दस हजार का कैपिटल है वो चला जाएगा, ठीक है। मैंने ये अपनी साइकोलॉजी को समझा दिया। अब भैया हर दिन क्या आपका ट्रेड गलत जा सकता है? बिल्कुल भी नहीं। यदि आपने सेटअप पर प्रैक्टिस की है, बैक टेस्टिंग की, फॉरवर्ड टेस्टिंग की, आपने प्रैक्टिस की है यदि अपने सेटअप पर, तो हर ट्रेड गलत नहीं हो सकता अनटिल आपकी साइकोलॉजी गड़बड़ हो, साइकोलॉजी ही मरवाएगी आपको, ठीक है। तो मैंने ये देखा कि यदि बीस दिन TRADING की और बीसों दिन मैंने हर दिन पांच पांच सौ रुपए गवा दिए, मेरे हर एक ट्रेड लॉस में चले गए, तो मेरा मैक्सिमम कितना जाएगा, दस हजार रुपए जाएगा। मैंने कहा चलो टेंशन छोड़ो, ये दस हजार को जाने दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। यदि तो ये पहला सिनारियो हो गया। दूसरा सिनारियो ये हो गया कि यदि फिफ्टी फिफ्टी रहा तो क्या होगा। मैंने कहा अपने आप से कि यदि पांच ट्रेड, दस ट्रेड सही रहे और दस ट्रेड गलत रहे तो क्या होगा, ठीक है। अब मैंने ये देखा कि यदि मेरे दस दिन ट्रेड गलत जाते हैं, मान लीजिए गलत चले गए, तो हर दिन पांच सौ रुपए जाएंगे। यहां पर भी थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, इसको मैं सही कर देता हूं, ठीक है। तो यहां पर हर दिन मान लीजिए मेरे ट्रेड गलत रहे, पांच सौ रुपए गए, तो मेरे दस दिन में कितने रुपए चले जाएंगे, पांच हजार रुपए चले जाएंगे। लेकिन यदि अगले दस दिन तक मेरे सारे ट्रेड सही रहे तो मेरे पास एक एक हजार रुपए आएंगे, इसका मतलब मेरे पास दस हजार रुपए आएंगे। तो ओवरऑल मेरे पास क्या होगा, पांच हजार रुपए बन जाएंगे। सिंपल सी चीज है, बहुत सिंपल है, आसान है कि यदि 50-50 हुआ तो 10 दिन में क्या होगा, पांच पांच सौ रुपए हर दिन जाएंगे, इसका मतलब 5000 रुपए जा रहे हैं। और अगले 10 दिन में क्या हुआ, दस हजार रुपए हर दिन आए तो 10,000 रुपए, 10,000 में से 5,000 घटाया तो मेरे पास क्या बच गया, 5,000 रुपए बच गए, मतलब ये मेरी कमाई हो गई। पहले वाले में पूरा 10,000 का लॉस, दूसरे वाले में 5,000 का प्रॉफिट हुआ। तीसरी वाली कंडीशन फिर मैंने सोची कि यदि मान लेता हूं कि हर दिन मेरा सही चला गया, बीसों के बीसों दिन मेरे टारगेट हिट हो गए, तब क्या होगा? तो मैंने देखा कि 20 गुणित 1000 बराबर 20,000 का मुझे प्रॉफिट हो जाएगा, सिंपल सी चीज है। तो मैंने हर एक सिनेरियो को अपनी कॉपी पे लिख लिया, अपने टैब में लिख लिया कि यदि हर दिन नुकसान हुआ मैक्सिमम 10,000 का लॉस हो सकता है, 50-50 रहा, 10 दिन प्रॉफिट हुआ 10 दिन लॉस हुआ तो 5,000 का गेन होगा मुझे। और हर दिन मेरी किस्मत चल गई, बढ़िया मार्केट रहा, हर दिन मेरा तुक्का सही लग गया या सेटअप चल गया, तो इसका मतलब कि मेरे को 20,000 का प्रॉफिट हो गया। तो ठीक है भैया, सारी चीजें लिख ली। अब मेन चीज लिखने की आई कि कंक्लूजन क्या निकलता है, इस बात को समझिएगा। कंक्लूजन ये निकला कि यदि हर दिन ट्रेड गलत हो रहा है, इसका सिर्फ एक ही मतलब है कि भैया आपका सेटअप ठीक नहीं है, आपके सेटअप में प्रॉब्लम है या कोई और प्रॉब्लम है, या तो आपके दिमाग में प्रॉब्लम है या आपके सेटअप में प्रॉब्लम है। तो पहला कंक्लूजन क्या निकला, यदि सारे ही ट्रेड गलत चले गए, मेरा 10,000 रुपए पूरा का पूरा डूब गया, मतलब कोई तो बहुत बड़ी गलती आप कर रहे हो। 20 दिन में पूरा कैपिटल खत्म, इसका मतलब कोई बहुत बड़ी गलती कर रहे हो आप, सेटअप सही चूज नहीं कर रहे हो, आपका साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, आप जल्दी भाग भाग रहे हो, आप ज्यादा स्टॉप लॉस दे रहे हो, कुछ ना कुछ ऐसा प्रॉब्लम है जो आपको परेशान कर रहा है, तो आपको TRADING बंद कर देना है। उसके बाद OPTION TRADING नहीं करना है, कम से कम 15 से 20 दिन नहीं करना है, आपको पूरे नोट्स बनाना है। अच्छा, ये हर एक दिन, जितने भी दिन आप 20 दिन TRADING करोगे, हर दिन आपको ट्रेड के बाद लिखना है कि मैंने क्या किया, क्यों किया, कैसे किया, क्यों लिया था, क्यों एग्जिट मारा, जल्दी क्यों भागा, लेट क्यों, सब कुछ लिखना पड़ेगा। अब आप जब लिखोगे तो आपकी अपनी गलतियां पता चलेंगी। तो यहां पर क्या होगा कि यदि आपके पूरे 10,000 रुपए एक आ, पूरे महीने में, मतलब 20 ट्रेडिंग सेशन में यदि पूरे डूब जाते हैं, इसका मतलब आपको बैठकर इत्मीनान से अगले 15 से 20 दिन स्टडी करना है कि मैंने क्या गलतियां की, मेरा सेटअप कहां गलत गया, मेरी साइकोलॉजी कहां गलत गई, और उसके बाद आप फिर से 10,000 रुपए के साथ आ सकते हैं। फिर अगली बात ध्यान से समझिएगा, यदि आपका 50-50 रहा मतलब बिल्कुल ठीक जा रहे हो आप, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप कंटिन्यू कर सकते हो एक ही लॉट के साथ जब तक कि आपकी प्रैक्टिस और अच्छी ना हो जाए, ठीक है। और तीसरी चीज, यदि आपके हर दिन सही चले जाते हैं तो, तो भी आपको रुकना है, और ओवर कॉन्फिडेंस आ सकता है, उससे आपको बचना है। तो तीन ही सिनेरियो हो सकते हैं, या तो आपका पूरा 10,000 रुपए चला गया, 10,000 रुपए पूरा चला गया मतलब आपको 15 से 20 दिन बैठ के प्रैक्टिस करना है, आपको लिखना है कहां पर क्या गलती हुई है, उसको सुधारना है, फिर से कम बैक करना है। यदि 50-50 रहा, ठीक ठाक चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कंटिन्यू करो एक लॉट के साथ ही।
बहुत सारे ट्रेड सही चले जाते हैं, आपको ओवर कॉन्फिडेंस आ सकता है, आप लॉट बढ़ा सकते हो, आप पैसे दुगना तिगना करने के बारे में सोच सकते हो, जल्दी अमीर बनने के बारे में सोच सकते हो। ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर, करना है, क्योंकि हो सकता है मार्केट आपके फेवर में चला गया हो एक महीने, अगले महीने कंडीशन अलग हो सकती है, तो इसलिए आपको इससे बचना है। ये video कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। कम से कम मुझे 1000 से 1200 कमेंट चाहिए ताकि मैं इसकी और नई सीरीज बना चुकूं। और लगभग 91 क्लास यहां पर हो चुकी है, हम 100 क्लासेस से कुछ ही क्लासेस दूर हैं। यहां पर देखिए 91 क्लास मैंने बना दिया आप लोगों के लिए, अभी शतक मारने मतलब 100 मारने वाले हैं हम लोग। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो कि क्या आपको पूरे 100 video की सीरीज चाहिए, आगे चाहिए, नहीं चाहिए, क्या चाहिए, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताओ। इस video को लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करो और कमेंट करना मत भूलिएगा, क्योंकि इससे भी तगड़ी सीरीज मैं आप लोगों के लिए लाने वाला हूं। तो कम पैसे में आप OPTION TRADING को कैसे कर सकते हैं, मैंने कैसे शुरू किया था मैंने आपको वो बताया, कैसा लगा जरूर बताइए। अगली video में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।